हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सभी? कैसे चल रही है आप लोग के ए सी एफ की तैयारी? आप लोग के ए सी एफ टेस्ट सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज वानिकी के कुछ एम सी क्यूज़ के बाद आज हम लोग कृषि विज्ञान के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को लेके आए हैं। इसमें उन क्वेश्चनों को संग्रह किया गया है जो आपके आगामी पेपर के लिए बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकते हैं। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन देखेंगे। C G P S C handwritten notes के यूट्यूब चैनल में मैं जितेंद्र थवाईत आप सब लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो जो नए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि जो भी क्लासेस आपके लिए हो रही है ए सी एफ के लिए, कृषि कृषि वानिकी के अंतर्गत जो क्वेश्चन चल रहे हैं, C G P S C mains के जो क्लासेस चल रहे हैं और आपके मंडी निरीक्षक और उप निरीक्षक के लिए जो क्लासेस डली जा रही है वो सब आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टेस्ट सीरीज़ का क्वेश्चन। चलिए कृषि विज्ञान के ये क्वेश्चन है, तो सभी लाइक कर दीजिए एक बार और शेयर कर दीजिए करिए आप लोग क्लास को। चलिए पहला क्वेश्चन लेते हैं। भूमि विकास बैंक एक भाग है किसका है? राष्ट्रीयकृत बैंकों का, कृषि बैंकों का, क्षेत्रीय बैंकों का, सहकारी बैंकों का। तो बताइए भूमि विकास बैंक किसका भाग है? चलिए कमेंट करके बताइए आप लोग आंसर क्या होगा इसका। ऑप्शन नंबर डी सहकारी बैंकों का। याद रखेंगे भूमि विकास बैंक किसका भाग है? सहकारी बैंकों का। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का संग्रह है, तो अच्छे से पूरा अंतिम तक देखिएगा। ठीक है, ज़्यादा नहीं, दस मिनट का वीडियो होगा। ठीक है, दस दस मिनट का हम लोग छोटे छोटे वीडियो बनाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। ऊपरी लागत ओवरहेड कॉस्ट का दूसरा नाम क्या है? परिवर्तित लागत, कुल लागत, सीमांत लागत, नियत लागत। ठीक है, variable cost, total cost, marginal cost, fixed cost. बताइए तो क्या है ओवरहेड कॉस्ट का दूसरा नाम? चलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी नियत लागत या फिक्स्ड कॉस्ट बोलते हैं। ठीक है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ऐसे क्वेश्चन देखने नहीं मिलेगा बाकी किसी भी जगह पे, तो पूरा क्लास देखिएगा आखिरी अंत तक और शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए सभी। प्रक्षेत्र उपज की प्रविष्टि की जाती है, जो प्रक्षेत्र उपज है उसकी प्रविष्टि की जाती है लॉग बुक द्वारा, inventory book, farm stock register में, कैश बुक में। बताइए इस टाइप के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ठीक है, तो इसका answer option number C farm stock register में प्रक्षेत्र उपज की प्रविष्टि की जाती है। ठीक है, प्रक्षेत्र उपज को हम लोग इसमें नोट करते हैं फॉर्म स्टॉक रजिस्टर में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सी खेती की सफलता का मापक नहीं, खेती की सफलता का मापक कौन सा नहीं है ये बोला है ना, याद रखिए नहीं शब्द देखना है। शुद्ध आय, तो देखिए सफल खेती के लिए क्या क्या आवश्यक नहीं है? शुद्ध आय, पर पारिवारिक श्रम आय, पूंजी पर प्रतिशत प्रतिफल, पूंजी पर मूल्य द्वारा। तो बताइए कौन सा मापक नहीं है बोला है।
चलिए क्या होगा इसका आंसर? ऑप्शन नंबर डी, पूंजी पर मूल्य द्वारा। ये हमारा मापक नहीं है, बाकी सारे मापक है। शुद्ध आय होनी चाहिए, पारिवारिक श्रम आय, पूंजी पर प्रतिशत प्रतिफल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। विधिक खेती एक प्रकार है, खेती की पद्धति है, खेती के प्रकार है, ए और बी दोनों है। क्या है विधिक खेती, किसको बोलते हैं हम लोग विधिक खेती? चलिए कमेंट करके बताइए जल्दी से। और आगे नेक्स्ट किस टॉपिक पे आपको क्वेश्चन चाहिए ये भी बता दीजिए। कृषि के चाहिए, वानिकी के चाहिए कि अदर सब्जेक्ट स्टार्ट करें कि और इसी को भी और आगे बढ़ाएं। ठीक है, कमेंट करके बताइएगा। चलिए इसका आंसर क्या होगा बताइए। ऑप्शन नंबर बी, खेती के प्रकार है। याद रखिए विधिक खेती क्या है, खेती का प्रकार है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। निम्न में कौन सा फार्म प्रबंधन विश्लेषण का साधन नहीं है, बताइएगा। निम्न में कौन सा फार्म प्रबंध विश्लेषण का साधन नहीं है बोला, फिर से नहीं देखिएगा, क्वेश्चन मार्क कर ली करिए। फार्म नियोजन, फार्म आय व्यति व्ययीकरण, उत्पादन तथा लागत फलन, फार्म बही अभिलेख। तो बताइए इनमें से कौन सा नहीं है। चलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर, चलिए बताइए तो आप लोग पहले कमेंट कीजिए तो। चलिए इसका आंसर नंबर बता रहे तो ऑप्शन नंबर सी, उत्पादन तथा लागत फलन। तो उत्पादन तथा लागत फलन क्या प्रबंध विश्लेषण का साधन नहीं है, बाकी ये तीनों प्रबंध विश्लेषण का साधन है। तो ऐसे क्वेश्चन लाते हैं जो आपको आगामी पेपर के लिए और महत्वपूर्ण काम है। तो इसे तीन क्वेश्चन बन जाएगा, फार्म नियोजन, फार्म आय व्यतिकरण और फार्म बही अभिलेख, ये तीनों क्या है, प्रबंध विश्लेषण का साधन है। ठीक है, और उत्पादन और लागत फलन ये प्रबंध विश्लेषण का साधन नहीं है। ठीक है, और ध्यान दीजिए अगर आप लोग को नोट्स चाहिए, हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप लोग को मिल जाएगा मंडी निरीक्षक के लिए। ठीक है, ए सी एफ के जो जो क्लासेस हो चुके हैं उनके नोट्स, ठीक है, हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे। तो आप उसके लिए हमको व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर, इसमें आप मैसेज करके हमारे बैच से भी जुड़ सकते हैं। ठीक है, निःशुल्क बैच में आपको ऐड कर दिया जाता है रजिस्ट्रेशन करा के। ठीक है, निःशुल्क है आपका, तो इसमें बैच में जुड़ जाइए, सारी जानकारी आपको इससे मिल जाएगी। और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए करिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। प्रबंध प्रक्षेत्र प्रबंध का अंततः उद्देश्य क्या होता है? जो प्रक्षेत्र प्रबंध करते हैं उसका अंततः उद्देश्य क्या होता है? सकल आय बढ़ाना, कुल लागत घटाना, कारकों का अनुकूलतम प्रयोग करना, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बताइए प्रक्षेत्र प्रबंध का अंततः उद्देश्य क्या होता है प्रक्षेत्र प्रबंध का? चलिए जल्दी से कमेंट कर बताइए। ऑप्शन नंबर सी, कारकों का अनुकूलतम प्रयोग करना होता है प्रक्षेत्र प्रबंध का। जो हमारे पास कारक उपलब्ध रहेंगे उसका अनुकूल प्रयोग करना ही क्या कहलाता है, प्रक्षेत्र प्रबंध कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिए। सहकारी विपणन की स्थापना हुई थी nineteen fifty three, nineteen forty five, nineteen seventy, nineteen seventy five. बताइए तो सहकारी विपणन की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, याद रखेंगे उन्नीस सौ पैंतालीस में। उन्नीस सौ पैंतालीस में आपकी सहकारी विपणन की स्थापना हुई थी, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्न में कौन खेती का प्रकार नहीं है? बताइए कौन सी खेती का प्रकार नहीं बताना है आपको। शुष्क खेती, संयुक्त खेती, रेचिंग खेती, मिश्रित खेती। इन चारों देखिए पढ़ने से ऐसा लगा चारों प्रकार है, कौन से एक नहीं है बताइएगा। ऑप्शन नंबर सी संयुक्त खेती क्या है, खेती का प्रकार नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। शुष्क खेती, रेचिंग खेती, मिश्रित खेती, ये तीनों खेती के प्रकार है। संयुक्त खेती क्या है, खेती के प्रकार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा करेंसी का मुख्य कार्य क्या होता है? क्रय विक्रय का माध्यम, साख बढ़ोतरी का माध्यम, तरलता प्रदान करना, उपरोक्त सभी। तो करेंसी का क्या काम होता है, चलिए बताइए तो, बढ़िया क्वेश्चन है, इकोनॉमी के अंतर्गत भी आ जाता है। ऑप्शन नंबर डी इकोना, ठीक है, उपरोक्त सभी। क्रय विक्रय का माध्यम ही होता है, हम लोग करेंसी के द्वारा क्रय विक्रय करते हैं। साख बढ़ोतरी का माध्यम होता है जब हम लोग जमा करके रखते हैं रिजर्व, ठीक है, तरलता प्रदान करता है, और उपरोक्त सभी, ये चारों ऑप्शन आपके सही हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। कृषि कीमत आयोग, ठीक है, जो एम एस पी तैयार करती है, कृषि कीमत आयोग कब गठित किया गया था? Nineteen sixty three, nineteen sixty five, nineteen sixty six, nineteen seventy five. बताइए कृषि कीमत आयोग। चलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में। याद रखेंगे कृषि कीमत आयोग कब गठित हुआ? उन्नीस सौ पैंसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कृषि वस्तुओं का समर्थन मूल्य क्या होता है? एम एस पी क्या होता है? एम एस पी सरकार के द्वारा मूल्य में रियायत देना जो बाजार भाव हो, फ्लोर प्राइस जिसके नीचे यह बेचा ना जा सके, वह न्यूनतम मूल्य जिस पर सरकार इसे खरीदने को तैयार हो, किसानों को जो आपदा के समय धन दिया जाता है। तो क्या है एग्जैक्ट आंसर बताइए कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर सी, वह न्यूनतम मूल्य जिस पर सरकार खरीदने को तैयार हो उसको क्या बोलते हैं हम लोग? समर्थन मूल्य या एम एस पी, ठीक है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ठीक है, चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
कृषि उपज की प्रविष्टि की जाती है किसमें करते हैं हम लोग? ठीक है, log book, inventory book, farm stock register में, कैश बुक में। तो किसमें करते हैं? Option number C, farm stock register में करते हैं। ठीक है, रिपीट क्वेश्चन। नेक्स्ट, कृषि प्रणाली फार्मिंग सिस्टम अप्रोच, ठीक है, अप्रोच, कृषि प्रणाली पद्धति फार्मिंग सिस्टम अप्रोच सर्वोत्तम उपयोग सुनिश्चित करती है, किसका करती है? भूमि का, भूमि प्रश्रम दोनों का, भूमि श्रम पूंजी का, भूमि श्रम पूंजी प्रबंध का। किसका सर्वोत्तम उपयोग सुनिश्चित करती है बताइएगा इसका आंसर। एकदम इजी है, ऑप्शन नंबर डी, भूमि का भी, श्रम का भी, पूंजी प्रबंध तीनों का करती है, चारों का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कीमत भेद, प्राइस प्राइस डिस्क्रिमिनेशन का तात्पर्य क्या है? कीमत भेद, वस्तुओं का मूल्य अधिक होना, वस्तुओं का मूल्य कम होना, समान वस्तुओं का मूल्य भिन्न भिन्न ग्राहकों के लिए भिन्न भिन्न वसूलना। ठीक है, एक ही वस्तु का एक समय पर भिन्न भिन्न मूल्य होना। तो बताइए कीमत भेद क्या होता है, कैसे भेद करते हैं कीमत में? ठीक है, सभी लाइक कर दीजिए ना, जितने लोग देख रहे हैं एक लाइक तो बनता है आप लोग का, एक लाइक कर दीजिए करिए, इतना मेहनत करते हैं। ठीक है, और शेयर कर दीजिए करिए, और जो नए होंगे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। बहुत ही महत्वपूर्ण क्लासेस आपको यहाँ दी जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट को इसका आंसर क्या होगा बता दीजिए। ऑप्शन नंबर डी, एक ही वस्तु का एक ही समय पर भिन्न भिन्न मूल्य होना कीमत भेद कहलाता है। एक ही वस्तु का एक ही समय पर भिन्न भिन्न कीमत होना क्या कहलाता है? मूल्य भेद कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, आज का अंतिम क्वेश्चन। ठीक है, चलिए इतना ही क्वेश्चन था आज का। तो कैसा लगा क्वेश्चन कमेंट करके बताइएगा, और नेक्स्ट टॉपिक क्या चाहिए बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट उसी पे क्वेश्चन ले लाएंगे, या कृषि विज्ञान के और क्वेश्चन बोलोगे तो इसको और आगे बढ़ा देंगे। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।